हिंदुस्तान में हिंदुत्व द्वारा बनाई गई जाति व्यवस्था से पीड़ित और अपमानित तथा शोषित होना आम बात है, लेकिन इतिहास इसका गवाह है कि शोषित समाज ने ही हिंदुस्तान की धरती को अपने परिश्रम और खून की बूंदों से सिंचित किया है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद यादव और आपका स्वागत है Saral History यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज इस वीडियो में मीणा जाति के इतिहास के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आप पहली बार Saral History यूट्यूब चैनल का वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को फटाफट लाइक करके शेयर कर दीजिए। मीणा जाति भारत के राजस्थान राज्य में निवास करने वाली एक जनजाति है। वेद पुराणों के अनुसार मीणा जाति मत्स्य भगवान की वंशज है। पुराणों के अनुसार चैत्र शुक्ल तृतीया को कृतमाला नदी के जल से मत्स्य भगवान प्रकट हुए थे। इस दिन को मीणा समाज में जहां एक और मत्स्य जयन्ती के रूप में मनाया जाता है, वहीं दूसरी ओर इस दिन संपूर्ण राजस्थान में गणगौर का त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। मीणा जाति का गणचिन्ह मीन यानी कि मछली था। मछली को संस्कृत में मत्स्य कहा जाता है। प्राचीन काल में मीणा जाति के राजाओं के हाथ में वज्र तथा ध्वजाओं में मत्स्य का चिन्ह अंकित होता था। इसी कारण से प्राचीन काल में मीणा जाति को मत्स्य माना गया। प्राचीन ग्रंथों में मत्स्य जनपद का स्पष्ट उल्लेख मिलता है, जिसकी राजधानी विराट नगर थी, जो अब जयपुर वैराट है। इस मत्स्य जनपद में अलवर, भरतपुर और जयपुर के आसपास का क्षेत्र शामिल था। आज भी मीणा लोग इसी क्षेत्र में अधिक संख्या में रहते हैं। मीणा जाति के भाटों के अनुसार मीणा जाति में बारह पाल, बत्तीस तड़ और पाँच हजार दो सौ अड़तालीस गोत्र हैं। मध्य प्रदेश के भी लगभग तेईस जिलों में मीणा समाज निवास करता है। अलवर जिले के गजेटियर के अनुसार जयपुर के एक बहुत बड़े भूभाग में मीणों का शासन रहा है। मीणा बत्तीस गोत्रों और दो भागों में विभक्त हुआ करते थे। ये दोनों भाग हैं जमींदार या कृषक मीणा और चौकीदार अथवा शासक मीणा। कृषक मीणा अच्छे कृषक समूह का नेतृत्व करता था, जबकि चौकीदार उच्च वर्ग के समूह से संबंध रखते थे। इसलिए ये कृषक मीणा समूह में जन्म लेने वाली लड़की से विवाह तो कर लेते थे, परंतु अपनी लड़की का विवाह कृषक मीणा समुदाय में लड़के से कभी नहीं करवाते थे। इतिहास इस बात का गवाह है कि चौकीदार वर्गीय मीणाओं ने कृषि का व्यवसाय शुरू किया, तब वे अपनी कुलीनता और हैसियत खो बैठे। इस प्रकार वे कृषक वर्गीय समूह मीणा समूह से जाते मिले। चौकीदार मीणों की वीरता के कारनामे दक्षिण भारत तक प्रसिद्ध हैं। ऐसा कहा जाता है कि ये लोग किसी बहादुर के नेतृत्व में सुदूर दक्षिण में हैदराबाद तक जाते थे और वहाँ डकैती डालते थे और अप्रत्यक्ष रूप से ठगी करते थे। ठगी अथवा लूट के माल से ये अपने आसपास के गांवों में लोगों की सहायता किया करते थे।
उसी वजह से लुटेरे होते हुए भी ये अपने समूह में काफ़ी लोकप्रिय होते थे। बहुसंख्यक वर्ग अपने आसपास के इलाकों में ही चोरी और डकैती का काम किया करते थे। लोग आतंकित होकर इनके समूह को अपना गांव सौंप देते थे और इन्हें बहुत बड़ी रकम अनौपचारिक रूप से कर के रूप में देते थे। उनके दुस्साहसपूर्ण कार्यों से महाराज विजय सिंह बहुत तंग हो गए और इन पर प्रतिबंध लागू कर दिया गया। अच्छे आचरण वाले लोग उन चौकीदार मीणों के साथ विवाह और हुक्के पानी के संबंध से भी परहेज रखने लगे। उत्तर पूर्वी राजस्थान के मीण अपने आप को दक्षिणी राजस्थान के मीणों से अलग मानते हैं। यह भावना खासकर प्रतापगढ़ के मीणों में देखने को मिलती है। रहन सहन तथा आचार संहिता तथा आचार विचार की दृष्टि से यह समाज की मुख्य धारा से अब जुड़ गया है। विवाह संबंध और सामाजिक रिश्तों का इनका अपना अलग ही एक दायरा है। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ मीणा जाति से जुड़ी ये बातें आपको पसंद आई होगी। आपसे फिर से एक छोटा सा निवेदन है दोस्तों कि अगर आप पहली बार Saral History यूट्यूब चैनल का वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके फटाफट शेयर कर दीजिए। मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो के साथ जल्द ही। तब तक जय हिंद।